स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन है कि area of a parallelogram is 625 metre square. ये हमारे पास पैरेललोग्राम है जिसका एरिया हमें गिवन है, तो मैं लिख देता हूँ एरिया हो गया हमारे पास 625 metre square. Find the length of sides of parallelogram if altitude corresponding to sides are 20 metre and 25 metre. तो ये लेंथ ऑफ साइड फाइंड करने मीन्स ए बी और बी सी हमें फाइंड करनी है, और कॉरस्पॉन्डिंग अल्टीट्यूड होते हैं, जैसे यहाँ से हम ए बी के ऊपर ये अल्टीट्यूड ड्रॉ करते हैं, इसका अल्टीट्यूड का नाम रख लिया मैंने डी ई। तो हमें डी ई फाइंड करना है, और डी ई गिवन है हमें 20, ये 20 मीटर हो गया, तो हमें ए बी फाइंड करना है। तो फॉर्मूला होता है पैरेललोग्राम के एरिया का कि base into height equals to area. तो क्योंकि हमें ये हाइट गिवन है, बेस फाइंड करना है, तो बेस हो जाएगा एरिया ओवर हाइट। एरिया यहाँ पे हमें गिवन है 625 और इसकी हाइट होगी 20। तो जब हम डिवाइड करते हैं इसको तो 2 के टेबल पे काटेंगे, three one point five two five हो जाएगा, तो thirty one point two five centimetre ये आ जाएगा। ये जो ए बी है thirty one point two five centimetre आ गया हमारे पास ए बी। अब इसने कहा कि जो दूसरी साइड है, दूसरी साइड है बी सी, इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो अल्टीट्यूड बनेगा वो ये बनेगा, इसका नाम मैं रख लेता हूँ ई एफ। अब इसका भी जो एरिया आएगा वो होता है base into height, area same है, तो यहाँ पे हम दूसरा जो बेस है वो फाइंड कर सकते हैं। तो दूसरा जो बेस मेरे पास आएगा एरिया ओवर हाइट या अल्टीट्यूड, एरिया है 625 और दूसरा जो अल्टीट्यूड है वो है 25 सेंटीमीटर। तो 25 से डिवाइड कर दिया, 25 सीधा कर जाता है ये, 25 सेंटीमीटर आ गई मेरे पास दूसरी साइड। तो ये जो साइड आएगी ये 25 सेंटीमीटर हो जाएगी। तो ये इसका आंसर है। Thank you.